दर संवेदनशील स्टॉक तीन दिवसीय मौद्रिक नीति समिति की बैठक के नतीजे से पहले बैंकिंग और वित्तीय सेवाएं, रियल एस्टेट और ऑटो फोकस में रहेंगे। भारतीय रिजर्व बैंक 10 अगस्त को अपने ब्याज दर निर्णय और आर्थिक विकास और मुद्रास्फीति दृष्टिकोण की घोषणा करेगा। ZEE एंटरटेनमेंट एंटरप्राइजेज, मीडिया और मनोरंजन कंपनी ने जून वित्त वर्ष 24 को समाप्त तिमाही के लिए निरंतर परिचालन से लाभ में सत्तानवे प्रतिशत की सालाना गिरावट के साथ तीन दशमलव आठ सात करोड़ रुपये की गिरावट दर्ज की है, जो कमजोर परिचालन संख्या और असाधारण नुकसान उनतीस दशमलव नौ रुपये के मुकाबले सत्तर दशमलव छह करोड़ रुपये से प्रभावित है। करोड़ साल दर साल। इसी अवधि के दौरान परिचालन से राजस्व सात दशमलव छह प्रतिशत बढ़कर एक हज़ार नौ सौ चौरासी करोड़ रुपये हो गया। एन टी ओ थ्री पॉइंट ओ और जेड पाँच के बाद सदस्यता राजस्व में बढ़ोतरी के कारण सदस्यता राजस्व अठारह प्रतिशत बढ़ गया, लेकिन घरेलू विज्ञापन राजस्व में सालाना आधार पर दो दशमलव छह प्रतिशत की गिरावट आई। परिचालन के मोर्चे पर ई बी I T D A सालाना आधार पर बयालीस पॉइंट थ्री परसेंट गिरकर एक सौ चौवन दशमलव नौ करोड़ रुपये हो गया और तिमाही के लिए मार्जिन छह सौ अस्सी बी पी एस गिरकर सात दशमलव आठ प्रतिशत हो गया। Axis Bank निजी क्षेत्र के ऋणदाता को तरजीही आवंटन के माध्यम से मैक्स लाइफ में एक हज़ार छह सौ बारह करोड़ रुपये की पूंजी डालने के लिए बोर्ड से मंजूरी मिल गई है। इस पूंजी निवेश के साथ मैक्स लाइफ में Axis Bank की प्रत्यक्ष हिस्सेदारी बढ़कर सोलह दशमलव दो दो प्रतिशत हो जाएगी और एक्सिस संस्थाओं की सामूहिक हिस्सेदारी बढ़कर उन्नीस दशमलव शून्य दो प्रतिशत हो जाएगी। बैंक अब एक सौ तेरह दशमलव शून्य छह रुपये प्रति शेयर के उचित बाजार मूल्य पर चौदह दशमलव दो पाँच करोड़ इक्विटी शेयरों के तरजीही मुद्दे की सदस्यता के माध्यम से प्रस्तावित अधिग्रहण के लिए मैक्स लाइफ के साथ एक शेयर सदस्यता समझौता करेगा। Tata Power Company टाटा समूह की कंपनी ने जून वित्त वर्ष दो हज़ार चौबीस को समाप्त तिमाही के लिए नौ सौ बहत्तर दशमलव पाँच करोड़ रुपये का समेकित लाभ दर्ज किया है, जो एक साल पहले की अवधि की तुलना में बाईस दशमलव चार प्रतिशत अधिक है, जो स्वस्थ परिचालन प्रदर्शन और असाधारण लाभ दो सौ चौंतीस दशमलव सात करोड़ रुपये के कारण समर्थित है। सभी समूहों में निरंतर व्यापार वृद्धि के कारण राजस्व सालाना पाँच प्रतिशत बढ़कर पंद्रह हज़ार दो सौ तेरह दशमलव तीन करोड़ रुपये हो गया और ई बी I T D A तैंतालीस प्रतिशत बढ़कर तीन हज़ार पाँच करोड़ रुपये हो गया। Angel One stock broking company को कंपनी के बिजनेस अंडरटेकिंग एक को एंजल सिक्योरिटीज और बिजनेस अंडरटेकिंग दो को एंजल क्रेस्ट में स्थानांतरित करने की व्यवस्था की योजना के लिए बोर्ड की मंजूरी मिल गई है। एंजल सिक्योरिटीज और एंजल क्रेस्ट दोनों Angel One की सहायक कंपनियां हैं। BSE देश के सबसे पुराने स्टॉक एक्सचेंज ने जून वित्त वर्ष दो हज़ार चौबीस को समाप्त तिमाही के लिए चार सौ बयालीस छः छः करोड़ रुपये का समेकित लाभ दर्ज किया है, जो एक साल पहले की अवधि में 44 करोड़ रुपये से 10 गुना अधिक है, जो सहयोगी कंपनी सीडीएसएल में 5 प्रतिशत हिस्सेदारी बिक्री, उच्च निवेश से प्रेरित है। आय और अन्य आय। तिमाही के लिए राजस्व सालाना आधार पर 15.4 प्रतिशत बढ़कर दो सौ पंद्रह दशमलव छह दो करोड़ रुपये हो गया। Bata इंडिया फुटवियर प्रमुख ने वित्त वर्ष 2024 की जून तिमाही के लिए एक सौ छह दशमलव नौ करोड़ रुपये का समेकित लाभ दर्ज किया है, जो एक साल पहले की अवधि की तुलना में 10.5 प्रतिशत कम है, मुख्य रूप से उद्योग द्वारा सीजन की बिक्री के शुरुआती दौर में शुरू होने और कम परिचालन संख्या के कारण। तिमाही के दौरान परिचालन से राजस्व नौ सौ अट्ठावन दशमलव एक पाँच करोड़ रुपये रहा, जो एक साल पहले की अवधि की तुलना में एक दशमलव छह प्रतिशत अधिक है। भारतीय रेलवे खानपान और पर्यटन निगम, राज्य के स्वामित्व वाली रेलवे कंपनी ने जून वित्त वर्ष 2014 को समाप्त तिमाही के लिए 231 करोड़ रुपये का लाभ दर्ज किया है, जो पिछले वित्त वर्ष की इसी अवधि की तुलना में सात प्रतिशत कम है, जो असाधारण नुकसान इक्यावन दशमलव नौ करोड़ रुपये और कम परिचालन मार्जिन से प्रभावित है। इस तिमाही में परिचालन से राजस्व सालाना आधार पर सत्रह दशमलव पाँच प्रतिशत बढ़कर एक हज़ार एक दशमलव आठ करोड़ रुपये हो गया। Abbott India pharma कंपनी ने जून वित्त वर्ष 2024 को समाप्त तिमाही में दो सौ नब्बे दशमलव दो करोड़ रुपये का मुनाफा दर्ज किया है, जो एक साल पहले की अवधि की तुलना में इकतालीस दशमलव एक प्रतिशत की तेजी से वृद्धि है, जो स्वस्थ टॉपलाइन और परिचालन प्रदर्शन के कारण समर्थित है। तिमाही के लिए परिचालन से राजस्व एक हज़ार चार सौ उन्यासी करोड़ रुपये रहा, जो साल दर साल तेरह दशमलव चार प्रतिशत की वृद्धि है। दोस्तों, इस आर्टिकल और वीडियो के द्वारा मैं आपको सिर्फ नॉलेज ही प्रोवाइड करता हूं। share market में किस शेयर पर इन्वेस्ट करना है वो पूरा आप पर है, करना भी है कि नहीं। मेरा और मेरी टीम का मोटिव यही है आप तक इन्फॉर्मेशन और राइट नॉलेज को डिलीवर करना। लेकिन आप अपने पैसा जिस भी स्टॉक में निवेश करें सोच समझ कर करें।